ओके, तो पिछले वीडियो में हमने देखा कि लाइटिंग सिस्टम हम लोग कैसे क्रिएट कर सकते हैं और लाइटिंग सिस्टम के साथ साथ हम लोग अपनी पर्टिकुलर लाइट्स को एक पैनल के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। और पैनल के ऊपर हम लोग टोटल कनेक्टेड लोड हम यहाँ पे देख सकते हैं, हमारा टोटल कनेक्टेड लोड कितना है, और साथ साथ में हम लोग टोटल कनेक्टेड करंट भी देख सकते हैं, total estimated demand current, apparent load phase A, apparent load phase B, और फेज सी पे अभी कोई लोड नहीं आया क्योंकि हमने उतने लोड्स को कनेक्ट भी नहीं किया है। Current phase A, current phase B और फेज सी का यूज़ ही नहीं हुआ है। अब उस पर किस तरीके के लोड्स कनेक्टेड है, ड्वेलिंग यूनिट लोड कनेक्टेड है which is for this lighting part, dwelling unit estimated demand, dwelling unit connected current कितना आना चाहिए six point seven four ampere, demand current भी six point seven four ampere और डिमांड फैक्टर उसकी हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो ये सारा डेटा हमारे पास ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हुआ है based on data for these lights. ठीक है, और हाँ बेस्ड ऑन these lights. तो अब हम देखने वाले हैं कि now how to create power systems based power systems करने के लिए हम लोग जाएंगे अपने Power के फ्लोर प्लान्स पे। Let's go to first level one power. Power पे अब मुझे लाइटिंग फिक्सचर्स नहीं चाहिए तो मैं विजिबिलिटी ग्राफिक्स में जाऊंगा, लाइटिंग फिक्सचर्स को मैं कर दूंगा turn off, choose apply, okay. Lighting system जो मेरे टर्न ऑफ हो गए हैं। इवन मैं विजिबिलिटी ग्राफिक्स में जाके लाइटिंग डिवाइसेस को भी टर्न ऑफ कर दूंगा। Lighting devices are my circuit breakers. मेरे पास सिर्फ पैनल है, पैनल मेरे पास Electrical इक्विपमेंट में है और ये मेरे पास किस चीज़ के लिए पैनल है, this this panel is for lighting purpose. Okay, तो मैं अपनी इस फाइल को एक बार Power के लिए मैं सेव कर देता हूँ। File go to file, save as as project. Lighting के लिए मैं पहले ही सेव कर चुका हूँ, Power के लिए मैं इसको यहाँ पे सेव कर देता हूँ। ऑलराइट, तो इसके अंदर अब हम अपने Power कंपोनेंट्स को पहले मॉडल करते हैं, फिर उनके Systems क्रिएट करते हैं और फिर चेक करते हैं कि उनकी कैलकुलेशंस किस तरीके से हमारे पास अपडेट हो रही है। उसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जाएंगे अपना डिवाइस पे और अपना Electrical फिक्सचर सेलेक्ट करेंगे। Electrical फिक्सचर, अब ये रिसेप्टिकल्स हैं मेरे पास, अब ये दो तरीके के रिसेप्टिकल्स हैं, एक जी एफ सी आई और एक normal standard receptacle. Let's assume कि ये हमारे पास Power आउटलेट्स हो जाएंगे जो वॉल्स में हमारे हम लोग जनरली अपने घरों में देखते हैं।
तो उसके लिए अब यहाँ पे मैंने स्टैंडर्ड अपनी Electrical फिक्सचर सेलेक्ट कर ली है। इसके एडिट टाइप में जाकर मैं इसका स्विच वोल्टेज जो है वो चेंज कर सकता हूँ। Load classification इसका है रिसेप्टिकल। इवन हम लोग Load classification जो है उनको भी चेंज कर सकते हैं। Now this is my receptacle load classification. इस Load classification के अंदर डिमांड फैक्टर है मेरा एज अ रिसेप्टिकल। जब मैं इस बटन पर क्लिक करूँगा तो डिमांड फैक्टर मेरा होगा ज़ीरो वोल्ट एम्पियर से लेकर टेन थाउजेंड वोल्ट एम्पियर तक मेरा डिमांड फैक्टर होगा hundred percent. Ten thousand volt ampere से लेकर अनलिमिटेड लोड तक मेरा डिमांड फैक्टर हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। और डिमांड फैक्टर के कुछ कैलकुलेशन मेथड्स होते हैं। ये बाय डिफॉल्ट हमारे पास कुछ डिमांड फैक्टर्स यहाँ पे बने हुए हैं for different types of lighting and power equipments along with the transformers and some speciality equipments. अगर हम कुछ नया बनाना चाहते हैं डिमांड फैक्टर तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसका नाम आ जाएगा और सब उसको सेलेक्ट करके हम यहाँ पे उसकी जो कैलकुलेशन मेथड्स हैं, कैलकुलेशन ऑप्शंस हैं, वो सब हम लोग अपना चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी हमने इसका स्विच वोल्टेज चेंज कर दिया है। अब ये वाला एरिया है हमारे पास। अब इसके अंदर हमें अलग अलग Power फिक्सचर्स लगाने हैं। So let's start with this. तो एक Power फिक्सचर मेरे पास यहाँ हो गया, एक Power फिक्सचर यहाँ हो गया। बेसिकली ये फर्नीचर लेआउट के हिसाब से लगना चाहिए अगर ऑफिस स्पेस हम लोग डिज़ाइन कर रहे हैं तो that all depends. दो Power फिक्सचर्स मैं यहाँ लगा देता हूँ, दो Power फिक्सचर्स मैं यहाँ लगा देता हूँ। अभी बाई अभी मैं सिर्फ एज्यूम करता हुआ चल रहा हूँ। ये मैंने कुछ अपने Power फिक्सचर्स जो हैं उनको यहाँ पे मॉडल कर लिए हैं। अब इन Power फिक्सचर्स के लिए, अब ये तो मेरे पास एक पैनल था जो लाइटिंग के लिए भी हमने डिज़ाइन किया हुआ था, मॉडल किया हुआ था, और इसके अंदर लाइटेड लाइटिंग के कनेक्टेड लोड्स हैं। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे पास एक सेपरेट पैनल हो जिसको मैं किसके लिए यूज़ करूँ, अपने Power के लिए यूज़ करूँ। और ये जो मेरे पास Power रिसेप्टिकल्स हैं, ये सारे Power रिसेप्टिकल्स मेरे पास सिंगल फेस हैं कि ट्रिपल फेस है। उसको सेलेक्ट करके मुझे जाना पड़ेगा एडिट फैमिली। एडिट फैमिली में इसका जो कनेक्टर है उसको सेलेक्ट करके मुझे देखना पड़ेगा नंबर ऑफ पोल्स वन है, यानी कि ये मेरे पास सिंगल फेस है और इसका वोल्टेज है वन ट्वेंटी वोल्ट्स। वो हम लोगों ने वो बाय डिफ़ॉल्ट अपने टाइप प्रॉपर्टीज़ में चेंज कर लिया है। इसमें इस पर क्लिक करूँगा तो स्विच वोल्टेज की प्रॉपर्टी जहाँ पे होगी उसकी वैल्यू यहाँ पे कनेक्टर के अंदर ऑटोमेटिकली ले रहा है। जब मैं टाइप प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा तो स्विच वोल्टेज बाय डिफ़ॉल्ट मैंने अपने प्रोजेक्ट में टू थर्टी वोल्ट्स चेंज कर लिया है। तो मैं इसको करता हूँ क्लोज। अब मैं अपना एक पैनल, एक और पैनल क्रिएट करता हूँ। इस पैनल को सेलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा और यहीं पे मैं इसको ड्रैग करके पेस्ट कर दूँगा। मैं चाहता हूँ ये मेरा लाइटिंग पैनल हो, तो मैं इसको सेलेक्ट करके सेलेक्ट करने के बाद इसके कमेंट्स में मैं लिख दूंगा that this is my lighting panel, और इसको सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे लिख दूंगा इसके कमेंट्स में that this is my power panel. Okay, alright. अभी जितने भी Power हैं ये सारे पावर्स को मैं अपने इस पैनल के साथ कनेक्ट करना चाहता हूँ। तो मैं अपने Power सॉकेट्स को अपना सेलेक्ट कर लूँगा कि कौन कौन से Power सॉकेट्स को मैं अपने पैनल के साथ कनेक्ट करना चाहता हूँ। तो मैं कुछ ऑल्टरनेट Power सॉकेट्स अपने सेलेक्ट कर लेता हूँ जो मेरे को पहले पैनल के साथ कनेक्ट करने, यानी कि ये जितने भी Power सॉकेट्स हैं सारे Power सॉकेट्स एक सर्किट से कनेक्ट होने चाहिए, और जो इसके अलावा जितने Power सॉकेट्स बचे वो दूसरे सिस्टम के अंदर इस पैनल के अंदर कनेक्ट होने चाहिए। यानी कि मैं total of two types of power systems बना रहा हूँ जिसको Power मिलेगी सेम पैनल से। सेलेक्ट करके मैं चूज़ करता हूँ Power. Power चूज़ करने के बाद मैं इसका पैनल सेलेक्ट कर सकता हूँ कि कौन सा वाला पैनल होगा मेरा। अब जो पैनल है वो पैनल मैं बाद में भी चेंज कर सकता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट मैं देख रहा हूँ कि ये पैनल मेरा इस पे जा रहा है। जब मैं सेकंड, अब दोनों के नाम से मैं मुझे कन्फ्यूजन है, सेकंड को सेलेक्ट करूँगा तो मेरा एरो की जो लोकेशन चेंज होगी उसके हिसाब से मैं थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि ये जो सारे Power सिस्टम्स है ये इस पैनल के साथ कनेक्ट हो रहे हैं, और साथ में मैं इसका अपना एक आर्क वायर जो है वो क्रिएट कर सकता हूँ। तो ये मेरे हो गए एक particular power system which is connected to this particular panel. ठीक है, अब इन Power Systems को मैं थोड़ा सा ड्रैग करके थोड़ा सा इनका लेआउट जो है उसको ठीक कर देता हूँ, और मैं चाहता हूँ ये यहाँ पे कनेक्ट हो। It's just correcting the layout. Documentation के टाइम पे लेआउट करेक्ट करना बहुत ज़रूरी रहता है। This is correct. ठीक है, तो ये हमारा एक Power सिस्टम जो है वो क्रिएट हो गया। अब हम बाकी Power आउटलेट्स को सेलेक्ट कर लेते हैं और उनका Power सिस्टम जो है वो क्रिएट कर देते हैं with the same panel. Select किया मैंने इनको, Power पे क्लिक किया, इनका एक Power सिस्टम क्रिएट हो गया। पैनल मैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ कि किस पैनल के साथ वो कनेक्ट होने चाहिए, और मैं यहाँ से क्लिक करूँगा आर्क वायर, तो इन सब की एक आर्क वायर जो है वो क्रिएट हो जाएगी।
और इन power system power receptacles के लिए मैं इनका जो लेआउट है उनको ठीक कर दूंगा, so that to avoid this overlapping of wires. मैं जितना ओवरलैपिंग ऑफ वायर्स को अवॉइड करूंगा उतना मेरे लिए बेटर होगा। और मैं इसकी ओवरलैपिंग इसलिए रिजॉल्व कर रहा हूँ क्योंकि जब दो वायर्स आपस में ओवरलैप होती है तो एक गैप क्रिएट होता है। बाय डिफ़ॉल्ट हम लोग कैड में ऐसा जंप क्रिएट करते हैं, पर Revit में बाय डिफ़ॉल्ट वो एक गैप क्रिएट होता है। तो वो जित जितना हो पॉसिबल हो सकता है हम लोगों को वायर की ओवरलैपिंग्स को अवॉइड करना चाहिए। थोड़ा सा टाइम लग रहा है बस। ऑलराइट, अब मैं इस पैनल का जो नाम है वो मैं चेंज करना चाहता हूँ। Let's say इसका मैं टाइप नेम अगर मैं चेंज करता हूँ Power, और जब मैं इस वायर इस वायर पे क्या मैं इस Power रिसेप्टिकल पे चेंज करता हूँ, इसके Electrical सर्किट्स में जाता हूँ तो ये Power वाले पैनल पे, अब ये दोनों ही पैनल का नाम Power हो गया है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे एक को एडिट टाइप में जाके डुप्लीकेट करके और उसका नाम मुझे चेंज करना पड़ेगा लाइटिंग।
Okay, so let's see, ये लाइटिंग वाला है, इसको मैं चेंज करके करता हूँ Power, और ये मेरे पास रहेगा Power, इसको मैं चेंज करके करता हूँ लाइटिंग। अब मैं अपने Power को सेलेक्ट Power आइटम को सेलेक्ट करता हूँ, Electrical सर्किट में जाता हूँ तो देखूंगा कि ये मेरा लाइटिंग वाले पैनल से सेलेक्ट मतलब क्रिएट हो रखा है। मैं इसको Power वाले पैनल के साथ चेंज कर दूंगा, या फिर मैं क्या कर सकता हूँ, टैब दबा के इसको सेलेक्ट करूँगा, फिल्टर करके मैं वायर्स को ऑन चेक कर देता हूँ और इनके Electrical के सर्किट में जाके मैं सबका जो पैनल है उसको कर दूंगा Power. ठीक है, तो ये जितने भी सर्किट्स हमारे अभी जो क्रिएट हुए हैं Power सर्किट्स, वो हमारे पैनल के साथ कनेक्टेड है। पैनल कौन सा वाला, power panel, like this. तो मैं इसको इस तरीके से डिनोट कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये हो गया मेरा लाइटिंग। अब मैं किसी भी एक वायर पे क्लिक करूँगा तो उस वायर का मेरे को सर्किट डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, one phase twenty ampere, wire का साइज़ मिल जाएगा और वायर के अंदर जितने टिक मार्क्स हैं, so this is for my ground, this is for my neutral and this is for my live wire. यानी कि इस पर्टिकुलर लाइन का इस ये जो लाइन हमने बनाई है एज अ वायर, जो इन दोनों Power रिसेप्टिकल्स को या Power आउटलेट्स को कनेक्ट करा है, इसका मतलब इन दोनों Power आउटलेट्स के बीच में तीन वायर्स जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं। <clears throat> Okay, plus में मैं अपने पैनल को सेलेक्ट कर सकता हूँ और पैनल पे मैं देख सकता हूँ कि मेरा टोटल कनेक्टेड लोड कितना है, four eight six zero V volt ampere का लोड है। टोटल डिमांड फैक्टर कितना है और apparent load phase A four eight six zero volt ampere, load phase B, load phase C. मैं यहाँ पे देख सकता हूँ रिसेप्टिकल का लोड मेरे पास कनेक्टेड है और रिसेप्टिकल का लोड है मेरे पास twenty one point one three ampere. Same इसी तरीके से मैं ये वाला पैनल सेलेक्ट करता हूँ तो मैं देखूँगा कि किस तरीके का कौन सा वाला लोड हमारे पास इसके अंदर अवेलेबल है। तो ऑटोमेटिकली इसके अंदर जितने Systems हम लोग कनेक्ट करेंगे या जितने फिजिकल ऑब्जेक्ट्स या जितने फैमिलीज हम लोग एक सिस्टम के अंदर बनाएंगे, चाहे वो Power सिस्टम हो चाहे वो लाइटिंग सिस्टम हो, उसका लोड यहाँ पे ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होगा based upon its demand factor, based upon its load classification. I hope इसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा। Thanks for watching.